Hello friends, welcome to GMHS study classes. आज हम स्टार्ट करें class 11 commerce accounts chapter 7 cash books and its types. तो फ्रेंड्स, इस चैप्टर पे मैंने क्वेश्चन नंबर 3 और क्वेश्चन 7 के वीडियोस अपलोड किए थे, जिसमें उनके सॉल्यूशंस दिए थे, एक्सप्लेन भी किया था कैसे सॉल्व किया जाता है। और दो स्टूडेंट्स की जो कमेंट रिसीव हुई थी उस पर मैंने ये क्वेश्चन नंबर 4 और 5 का वीडियो अपलोड कर रही हूँ, और उसके बाद जो सिक्स्थ और एट्थ सम है तो वो भी मैं अपलोड करूँगी। तो टोटल जो है थर्ड सम से लेके एट सम, एट जो सम है वहाँ तक के सारे जो सम्स हैं उनके सॉल्यूशंस आपको चैनल पे अपलोडेड मिल जाएंगे। तो फ्रेंड्स आइए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 4। यहाँ पर हमें कैश बुक और, अ, कैश एंड डिस्काउंट कॉलम में कैश बुक यहाँ पर प्रिपेयर करनी है। डेट गिवन है 2015 अप्रैल 1। तो ये हमें कैश डिस्काउंट दो कॉलम्स हमें यहाँ पर कैश और डिस्काउंट दो कॉलम्स बनाने कैश बुक में। और फर्स्ट ट्रांजैक्शन देख लेते हैं, opening cash balance rupees 5500। तो अब ओपनिंग कैश कहाँ से आएगा, ये रहे कैश डिस्काउंट, अ, ये सारे आपको यहाँ पर, अ, लिख देना है, दो कॉलम्स यहाँ पर दिखा देना है। 2015 अप्रैल, अ, द बैलेंस ब्रॉड फॉरवर्ड, यहाँ पर बी एफ आप लिख सकते हैं। Opening cash balance 5500, debit side लिखेंगे बिकॉज इससे हम स्टार्ट करें। उसके बाद थर्ड है goods of rupees 4000 sold at 10% cash discount. 10% के कैश डिस्काउंट पे 4000 रुपीज़ के गुड्स सोल्ड किए हैं। तो जब भी यहाँ पर हम डेबिट साइड दिखाएंगे थर्ड डेट में to sales account sold goods at 10% cash discount. तो कैश डिस्काउंट जो है वो यहाँ पर डिडक्ट कर देना है 400 रुपीज़, जो यहाँ पर 10% होते हैं 4000 के, वो हमने डिस्काउंट अकाउंट में, डिस्काउंट के कॉलम में दिखा दिए। और कैश वाले जो यहाँ पर कॉलम है उसमें यहाँ पर 3600 रिमेनिंग अमाउंट जो कैश में पेमेंट मिल चुका है। तो ये सेल्स का ट्रांजैक्शन यहाँ पर कंप्लीट होता है। Next, goods of rupees 3000 sold at 10% trade discount. Four date का ये ट्रांजैक्शन है, 3000 के गुड्स सोल्ड किए हैं, तो यहाँ पर अगेन आपको यही करना है। बट जो ट्रेड डिस्काउंट दिया जाता है तो यहाँ पर ट्रेड डिस्काउंट का कॉलम आप अलग से नहीं क्रिएट कर सकते हैं, ये सिर्फ कैश डिस्काउंट के लिए। तो ट्रेड डिस्काउंट यहाँ पर डिडक्ट तो होगा बट यहाँ पर, अ, रिकॉर्ड नहीं किया जाएगा, इसलिए 10% ट्रेड डिस्काउंट करके आपको डायरेक्टली 2700 दिखाना है। 3000 के 10% 300 रुपीज़ रिकॉर्ड नहीं किए जाएंगे बट डिडक्ट होंगे। उसके बाद यहाँ पर हम देख लेते हैं next, cash of rupees 2000 paid to Earth in full settlement of his account of rupees 2030 rupees.
Two thousand thirty rupees Earth को पे करने थे बट फुल सेटलमेंट कर दिया टू थाउजेंड पे करके, तो थर्टी रुपीज़ डिस्काउंट साइड चले जाएंगे। ये रहा फिफ्थ डेट में by Earth account paid cash in full settlement thirty rupees यहाँ पर discount side and two thousand rupees cash column में लिख देना है। उसके बाद टेंथ डेट का transaction, goods of rupees four thousand purchased at five percent cash discount. Four thousand के गुड्स परचेज किए हैं फाइव परसेंट कैश डिस्काउंट में, तो परचेज है अगेन हमें यहाँ पर दिखाना है by purchase account purchase goods at five percent cash discount five percent two hundred rupees and remaining amount यहाँ पर हमें कैश कॉलम में दिखा देनी है। थर्टीन डेट का ट्रांजैक्शन देख लेते हैं। Salary of rupees one thousand and wages of rupees six hundred are paid by cash. Salary और वेजेस दोनों पे किए हैं कैश में, दोनों एक्सपेंसेस होते हैं तो क्रेडिट साइड यहाँ पर दिखाए जाएंगे। इनकी कंबाइंड एंट्री नहीं होती, आपको अलग-अलग इंडिविजुअली यहाँ पर यहाँ पर रिकॉर्ड करना है। Thirteen date salary account paid cash और wages account paid cash thousand and six hundred, तो इस तरह से यहाँ पर आपको रिकॉर्ड कर देना है। उसके बाद next transaction, commission of rupees hundred and brokerage of rupees nine hundred are receive. अब पहले जो थर्टीन डेट का ट्रांजैक्शन था उसमें दो एक्सपेंसेस थे, अब ये दो इनकम्स है, दो रिसीव हुई है कमीशन की और ब्रोकरेज की, तो इसे भी हम रिकॉर्ड कर देते हैं। इस तरफ आप देख सकते हैं डेबिट साइड में to commission account cash received hundred और बाकी के फिफ्टीन ये रहे to brokerage account cash received nine hundred rupees. तो इस तरह से इन दोनों के यहाँ पर ट्रांजैक्शंस आपको रिकॉर्ड कर देना है। उसके बाद seventeenth cash of rupees fourteen hundred paid to Krishna in full settlement of account of rupees fourteen hundred twenty rupees. One thousand four twenty rupees का यहाँ पर पे करना था, डेब्ट्स थी जो पे किए हैं राउंड अप करके फोर्टीन हंड्रेड ओनली, तो ट्वेंटी रुपीज़ जो रिमेनिंग है ये फुल सेटलमेंट हो चुका है, तो ये ट्वेंटी रुपीज़ डिस्काउंट में जाएंगे। तो आप इस तरफ देख सकते हैं by Krishna account paid cash in full settlement, और यहाँ पर ट्वेंटी रुपीज़ और यहाँ पर आप देख सकते हैं उसके बाद फोर्टीन हंड्रेड रुपीज़ दिखाए गए हैं। उसके बाद हम नेक्स्ट देख लेते हैं goods of rupees five thousand sold at ten percent trade discount and five percent cash discount. Goods जो है वो सोल्ड आउट हुए टेन परसेंट ट्रेड डिस्काउंट और फाइव परसेंट कैश डिस्काउंट। अब इसकी एंट्री इंपॉर्टेंट है, कैसे करनी है मैं आपको एक्सप्लेन करती हूँ। एटीन डेट सेल्स है इसलिए हम डेबिट साइड करेंगे, तो ये रही डेबिट साइड। अब यहाँ पर आपको टू सेल्स अकाउंट लिख देना है और दोनों ही जो डिस्काउंट्स है वो डिडक्ट किए जाएंगे प्राइस में से। फाइव थाउजेंड के थे उसमें से सबसे पहले ट्रेड डिस्काउंट दिया गया ten percent trade discount minus कर दीजिए।
फाइव थाउजेंड के टेन परसेंट होते हैं फाइव हंड्रेड रुपीज़ जो माइनस करने पर फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड आंसर आएगा। अब फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड में से भी फाइव परसेंट कैश डिस्काउंट, तो five percent two two five यहाँ पर कैश डिस्काउंट दिखा दिए, तो रिमेनिंग रहे फोर थाउजेंड टू सेवेंटी फाइव। तो इस तरह से ये एंट्री रिकॉर्ड की जाएगी। आपको जो ट्रेड डिस्काउंट है उसका कॉलम यहाँ पर बनाना नहीं है, उसकी रिक्वायरमेंट नहीं रहती है। तो यहाँ पर ट्रेड डिस्काउंट का कॉलम हम नहीं बना रहे हैं, इसलिए यहाँ पर जो ट्रेड डिस्काउंट है वो रिकॉर्ड नहीं किया जाएगा, बट जो कैश डिस्काउंट है वो बाद में डिडक्ट करना है, पहले ट्रेड डिस्काउंट डिडक्ट करना है। तो इस तरह से एंट्री होगी, यहाँ पर मिस्टेक ना हो इसलिए आप प्लीज़ ध्यान से इस एंट्री को कीजिए। और nineteenth, a machine of rupees six thousand purchase from Ramesh for which rupees two thousand paid by cash and it is decided that remaining amount will be paid after one month. तो यहाँ पर परचेज़ किए थे, मशीन का परचेज़ किया था सिक्स थाउजेंड रुपीज़ फ्रॉम रमेश और टू थाउजेंड पे कर दिए कैश में इमीडिएटली, और जो डेब्ट्स है, जो बाकी क्रेडिट अमाउंट रही है फोर थाउजेंड की, उसका यहाँ पर रिकॉर्ड नहीं किया जाएगा। ये डायरेक्टली आप यहाँ पर by machine account amount is paid for purchase of machine two thousand rupees आप यहाँ पर दिखा सकते हैं। तो ये नाइनटीन डेट का ट्रांजैक्शन इस तरह से करना है आपको। टोटल सिक्स थाउजेंड के थे, बट आप, आपके पास कैश रिसीव हुआ है जो, वो ही यहाँ पर आपको शो करना है टू थाउजेंड रुपीज़। नेक्स्ट ट्रांजैक्शन देख लेते हैं। As more funds are required in the business, household furniture of rupees 3000 is sold for rupees 3500 and out of this rupees 2500 are brought in business. तो यहाँ पर अब पर्सनल हाउस होल्ड फर्नीचर सोल्ड कर दिए, थ्री थाउजेंड रुपीज़ में फर्नीचर्स को सोल्ड किया है और बिजनेस में यहाँ पर टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड रिसीव किए हैं, बिजनेस में रिसीव हुए हैं टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड। तो यहाँ पर हम इसकी एंट्री करेंगे, ये कैपिटल अकाउंट में जाएगा, कैपिटल अकाउंट टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड और उसके, उसने जो भी सेल्स किए हैं फर्नीचर्स की, वो सब उसके पर्सनल फर्नीचर्स थे, उसके हाउस होल्ड के थे, तो वो यहाँ पर हम रिकॉर्ड नहीं कर सकते। हमें वही अमाउंट रिकॉर्ड करनी है जो बिजनेस में आई है या बिजनेस से गई है। तो यहाँ पर बिजनेस में जो ब्रॉड किया उसने कैपिटल टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड, वही रिकॉर्ड किया जाएगा। नेक्स्ट ट्रांजेक्शन देख लेते हैं। Rupees two twenty five paid to Vyapari Mahamandal towards annual fees. अब कोई कमेटी में वो, अ, वहाँ पर ज्वाइन हुआ हो तो उसके एनुअल फीस पे करनी पड़ती है टू ट्वेंटी फाइव व्यापारी महामंडल, तो वो भी यहाँ पर हम दिखाएंगे क्रेडिट साइड, बिकॉज ये सब्सक्रिप्शन फीस जो एक्सपेंसेस है वो यहाँ पर पे किए हैं। Twenty seventh date two twenty five cash, अ, कॉलम में यहाँ पर एंट्री कर देनी है। Last, uh, twenty ninth godown rent of rupees six hundred paid by cash and carriage of rupees three hundred paid to Shambhu by cash. तो ये दो एक्सपेंसेस हैं कैश में पे किए गए हैं सिक्स हंड्रेड रेंट के और थ्री हंड्रेड कैरेज के। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं godown rent six hundred, carriage यहाँ पर थ्री हंड्रेड। इस तरह से आपको दिखा देना है। अब लास्ट में आपको दोनों कैश कॉलम्स का टोटल कर लेना है, जिसमें यहाँ पर डेबिट साइड आएगा nineteen thousand five seventy five और क्रेडिट साइड में आपका आंसर जो है वो मैच नहीं करेगा, आपका डिफरेंस रहेगा सेवन थाउजेंड सिक्स फिफ्टी का। तो ये डिफरेंस आपको यहाँ पर क्रेडिट साइड में दिखा देना है बाय बैलेंस कैरी फॉरवर्ड, और उसके बाद टोटल करेंगे तो मैच हो जाएगा आंसर। डिस्काउंट्स जो है वो मैच नहीं करेंगे तो भी चलता है, वो मैच नहीं भी करते हैं यहाँ पर। उसके बाद दोनों जब टोटल आ जाए डेबिट एंड क्रेडिट, तो यहाँ पर जो एक्सेस अमाउंट हमने ऐड की थी एक्स्ट्रा टोटल करने के लिए, वो अमाउंट यहाँ पर नेक्स्ट डेट को आपको यहाँ पर दिखा देनी है। जैसे ये जो सम हमने किया फोर्थ नंबर, वो 2015 अप्रैल वन का था, तो यहाँ पर आपको डेट कॉलम में मई वन लिख देना है, 2015 मई फर्स्ट to balance brought forward. जो यहाँ पर कैरी फॉरवर्ड था अब वो ब्रॉट फॉरवर्ड हो जाएगा, वो की वो अमाउंट सेवन थाउजेंड सिक्स फिफ्टी आपको यहाँ पर ट्रांसफ़र कर देनी है। तो आई होप आपको फोर्थ नंबर का सम पूरा आ गया होगा समझ कैसे सॉल्व किया जाता है, और आपके लिए हेल्पफुल रहा हो वीडियो तो इसे लाइक कर दीजिए। अब हम स्टार्ट करते हैं question number five. Question number five, यहाँ पर आ, हमें cash and bank columnar cash book, दो कॉलम्स रखने हैं, cash and bank columns, discount का कॉलम नहीं रहेगा in the books of Riddhi. First date का ट्रांजैक्शन है, opening cash balance four thousand, opening bank balance six thousand rupees. अब दोनों कैश और बैंक दोनों जो कॉलम्स हैं वहाँ पर डेबिट साइड में हमें four thousand six thousand record कर देना। आप इस तरफ देख सकते हैं ये left hand side debit side है और राइट हैंड साइड पूरी क्रेडिट साइड है, जिसमें कैश बैंक कैश बैंक के कॉलम्स है। यहाँ पर हमने दिखा दिया है first May to balance brought forward, opening balance is four thousand six thousand rupees cash and bank. जो जहाँ से बिजनेस ये जो स्टार्ट हुआ है उसमें जो बैलेंस ओपनिंग किया था वो। उसके बाद second date, goods of rupees five thousand sold to Monica at ten percent trade discount. Sold हुआ है तो यहाँ पर सेल्स जो है वो हम डेबिट साइड दिखाएंगे टेन परसेंट ट्रेड डिस्काउंट, और Monica issued cheque of for the necessary amount which is immediately deposited in the bank. तो ये सारे बैंक में जाएंगे और डिस्काउंट भी ट्रेड डिस्काउंट, तो यहाँ पर हम डिस्काउंट का कॉलम क्रिएट नहीं करते, कैश और बैंक है इसलिए डिस्काउंट डिडक्ट होगा बट यहाँ पर रिकॉर्ड नहीं किया जाएगा। फाइव थाउजेंड के थे, ten percent five hundred rupees deduct कर दिए और four thousand five hundred bank column में दिखा है बिकॉज ये चेक से पेमेंट रिसीव हुआ था। नेक्स्ट ट्रांजैक्शन देख लेते हैं, rupees three thousand withdrawn from the bank for personal use. यहाँ पर अब ड्राइंग्स आ गई है थ्री थाउजेंड, फोर्थ ट्रांजैक्शन यहाँ पर रीड कर लेते हैं। Rupees two thousand paid towards salary and rupees hundred paid towards brokerage by cash. तो यहाँ पर दोनों एक्सपेंसेस हैं, सैलरी और ब्रोकरेज, और दोनों कैश से पेमेंट किए गए हैं। तो हम फोर्थ डेट के दो ट्रांजैक्शंस दिखाएंगे यहाँ पर। By salary account paid cash, by brokerage account paid cash. तो यहाँ पर कैश अकाउंट में two thousand one hundred rupees आपको रिकॉर्ड करना है। अब सिक्स डेट का transaction, rupees three thousand withdrawn from the bank for personal use. Personal use के लिए ड्राइंग्स जो की है विड्रॉ की है, तो ये सारी ड्राइंग्स है। सिक्स ड्राइंग्स हमेशा ड्राइंग्स हमेशा यहाँ पर क्रेडिट साइड रिकॉर्ड की जाएगी। थ्री थाउजेंड रुपीज़ जो है वो हम यहाँ पर drawings by drawings account six date withdrawn for personal use from bank, यहाँ पर थ्री थाउजेंड रुपीज़ बैंक से हम यहाँ पर क्रेडिटेड दिखा देंगे। उसके बाद goods of rupees six thousand sold to Hiren. Hiren paid rupees four thousand by cash and remaining amount is paid by cheque which is deposited in bank. Six thousand की हमने सेल्स की है, सोल्ड आउट किए हैं गुड्स, उसमें से फोर थाउजेंड कैश से रिसीव हुए हैं और remaining two thousand bank, bank account में जाएंगे चेक से जो अमाउंट रिसीव हुआ है। तो टेन डेट के ट्रांजैक्शन को आपको ऐसे सॉल्व करना है। To sales account sold goods for cash receive cheque of rupees two thousand. तो यहाँ पर कैश जो आए थे वो फोर थाउजेंड और बैंक अकाउंट में two thousand. Next transaction twelve, goods of rupees five thousand purchase and the amount is paid by cheque. Five thousand के गुड्स परचेज कर लिए, अमाउंट जो है वो चेक से पे कर दिए। तो यहाँ पर हम दिखा सकते हैं by purchase account purchase goods by cheque और बैंक अकाउंट में five thousand rupees. Then seventeenth, rent of rupees two thousand paid by cheque. तो यहाँ पर सेवनटीन्थ में हमें शॉप रेंट पे किया है, एक्सपेंसेस पे किए हैं चेक से, तो सेवनटीन डेट का ट्रांजैक्शन ये रहा। By shop rent account paid by cheque seventeen date two thousand rupees in bank column. Next question read कर लेते हैं। Twenty first, goods of rupees four thousand five hundred purchased in cash at ten percent trade discount. Trade discount पे यहाँ पर परचेज किए हैं, हमें ट्रेड डिस्काउंट मिला है टेन परसेंट का। फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड के टेन परसेंट होते हैं फोर फिफ्टी। फोर फिफ्टी डिडक्ट करके अमाउंट लिखनी है बिकॉज यहाँ पर हम कोई भी डिस्काउंट कॉलम नहीं क्रिएट करें। डायरेक्टली ट्वेंटी फर्स्ट जो है यहाँ पर क्रेडिट साइड में दिखा देना है by purchase account four zero five zero cash column में जो यहाँ पर ट्रेड डिस्काउंट मिला है कैश में पेमेंट किया था इसलिए। Karishma has paid rupees two thousand five hundred fifty by cash towards her debts. तो यहाँ पर करिश्मा ने पेमेंट किए थे two thousand five hundred fifty cash towards her debts. तो यहाँ पर हम रिकॉर्ड कर देंगे to Karishma account receive cash against dues. तो ये इनकम है कैश अकाउंट में 2550। Next transaction, Atma Kalyani has been paid rupees 1200 towards full settlement of an old account. तो अब कोई डेब्ट्स बिजनेस की बाकी थी जो यहाँ पर पे करनी है, फुल सेटलमेंट 1200 रुपीज़। तो 26 डेट का transaction by Atma Kalyani account paid cash against debts rupees 1200 cash, cash column में दिखा दिया। उसके बाद, अ, यहाँ पर ट्वेंटी नाइन्थ, ट्वेंटी नाइन्थ नंबर का क्वेश्चन देख लेते हैं। अ, Janvi issued a cheque of rupees 3000 which is immediately deposited in the bank. तो ये हमें रिसीव हुआ है, जानवी ने इशू किया है, तो ये रहा 29 में to Janvi account receive cheque against dues rupees 3000 bank account में। और 30 डेट में rupees 1000 cash deposited in the bank. Business का कैश था जो डिपॉजिट किया है यहाँ पर, अ, बैंक में, तो यहाँ पर to cash account 30 date cash deposited in bank और 1000 रुपीज़। अब आपको कैश बैंक दोनों कॉलम्स के टोटल कर लेना है, डेबिट क्रेडिट साइड। तो आपका जो क्रेडिट साइड है वहाँ पर आपके कैश जो है वो यहाँ पर 2200 यहाँ पर डिफरेंस रहेगा जो यहाँ पर आपको ऐड कर देना है। और बैंक साइड में भी 6500 का डिफरेंस आ रहा है, तो यहाँ पर भी ऐड कर देना है और दोनों साइड्स इक्वल रखनी है। उसके बाद ये जो एक्सेस अमाउंट जो ऐड की थी थर्टी फर्स्ट डेट को, वो फर्स्ट डेट को नेक्स्ट जो आएगा नेक्स्ट मंथ उसमें आपको यहाँ पर ट्रांसफ़र कर देना है वो सारी अमाउंट। तो इस तरह से यहाँ पर हमारा सम यहाँ पर कंप्लीट होता है। तो इस वीडियो में फ्रेंड्स हमने देखा फोर्थ सम और फिफ्थ सम कैसे सॉल्व करना है। फ्रेंड्स अब मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूँगी जिसमें मैं सिक्स्थ और एट्थ सम सॉल्व करूँगी, सम नंबर 8 और सम नंबर 6। सम नंबर 7 ऑलरेडी वीडियो अपलोडेड है चैनल पे, आप देख सकते हैं। Thank you for watching.